दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में हम लोग 29 तारीख के और 30 तारीख यानी कि दो दिनों के Current Affairs के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनको डिस्कस करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि जो प्रेसिडेंट हाउस होता है, राष्ट्रपति भवन जो होता है, इसमें जो इसकी जो सुरक्षा होती है ये आर्मी की दो बटालियन के हाथ में होती है। तो यहाँ पर दो, दो जो दो बटालियन होती हैं उसमें से एक बटालियन का काम होता है कि राष्ट्रपति जी को अंगरक्षक की तरह काम करना, हमेशा उनके साथ में रहना। और दूसरी बटालियन का काम होता है कि ये पूरे राष्ट्रपति भवन की सुरक्षा प्रदान करती हैं। उनमें से अभी हाल ही में एक बटालियन है जिसका कार्यकाल पूरा हो चुका है और इसकी एक बटालियन का कार्यकाल साढ़े तीन वर्ष का होता है और साढ़े तीन वर्ष इस बटालियन ने पूरे कर दिए हैं। उसके बाद में चेंज करके एक नई बटालियन आई है जिसका नाम है सिख रेजिमेंट। तो इसको लेकर एग्जाम में क्वेश्चन क्या बनेगा वो करेंगे। उससे पहले दोस्तों आप सभी को बताना चाहूँगा, अनअकैडमी आप सभी के लिए लेकर आया है SSC Champions League का एक फाइनल मॉक टेस्ट। और इस फाइनल मॉक टेस्ट में जो कि हर महीने को 30 तारीख को करवाया जाता है, इसमें इसमें आप एक से लेकर पाँच तक की रैंक अगर लाते हैं तो आपको एक्साइटिंग prizes भी प्रदान किए जाएँगे। तो इस मॉक टेस्ट में आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ इतना सा करना है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दे रहा होगा जहां पर जाकर आपको Enroll करना है। इसके बाद में आपको जो मॉक टेस्ट होगा उसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक घंटे का मॉक टेस्ट है, शाम को 8 बजे से 9 बजे के बीच में होगा। इसमें आपका Reasoning, जनरल अवेयरनेस, क्वांट और English का टेस्ट होगा। अगर, अगर इस मॉक टेस्ट में आपकी रैंक आती है 1 से लेकर 5 के बीच में तो आपको स्कॉलरशिप भी दी जा सकती है और एक्साइटिंग prizes आपको दिए जाएंगे अनअकैडमी की तरफ से। तो देर किस बात की है, जल्दी से इस लिंक पर जाकर रजिस्ट्रेशन करें और इसको यूज़ करें। साथ ही साथ में अगर आप फ्री में बहुत सारे कोर्सेस और मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो सबसे ज़रूरी चीज़ है उन कोर्सेस को अनलॉक करने के लिए आप मेरा कोड यूज़ करिए, TARGETSTUDY। कोड मत भूलना क्योंकि इसको यूज़ करके आप फ्री में सब कुछ देख पाओगे। T A R G E T target study, इसको यूज़ करें और जल्दी से इसको शुरू करें। तो दोस्तों हम लोग राष्ट्रपति भवन वाला क्वेश्चन कर रहे थे, उसमें देखो क्वेश्चन क्या बन सकता है वो समझते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि november 2020 में राष्ट्रपति भवन में तैनात army guard, army guard battalion में किस बटालियन को तैनात किया गया है? तो हाल ही में जिस बटालियन को अपॉइंट किया गया है उसका नाम है सिख रेजिमेंट। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा कि सिख रेजिमेंट को हाल ही में यहाँ पर अपॉइंट किया गया है।
तो इसमें आप देख सकते हैं इसका एक फ़ोटो, ये जो बटालियन है यहाँ पर राष्ट्रपति भवन में सुरक्षा का काम करती है। और इसमें देखो लिखा क्या है कि जो सिख रेजिमेंट है ये किसको रिप्लेस करेगी, ये गोरखा राइफल्स का स्थान लेगी जिसका कार्यकाल हाल ही में पूरा हो चुका है। इसके अंदर में ये जो रेजिमेंट्स होती हैं इसका कार्यकाल साढ़े तीन साल का होता है। तो इसको भी याद रखना, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसका कार्यकाल साढ़े तीन वर्ष का होता है। चूँकि गोरखा राइफल्स का कार्यकाल पूरा हो चुका है तो गोरखा जो राइफल्स है, गोरखा राइफल्स के इसका ये जो है इसका पांचवा battalion, fifth battalion of the first Gorkha rifles ने अपनी आर्मी बटालियन के तौर पर इसने अपना आ, जो कार्यकाल है वो पूरा कर लिया है। तो इस बार जो बटालियन आई है यानी कि सिख रेजिमेंट, वो sixth battalion of the Sikh regiment ये बनेगी। दोस्तों हाल ही में Q S world university ranking को जारी कर दिया गया है और इस बार यानी कि 2021 के लिए ये जो रैंकिंग आई है इसको लेकर एग्जाम में क्या पूछेगा वो समझते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि Q S world university ranking 2021 के अनुसार विश्व का सबसे सर्वश्रेष्ठ संस्थान कौन सा बना है? तो पूरी दुनिया का सबसे अच्छा जो रैंकिंग मिली है, सबसे अच्छा संस्थान बना है, वो बना है एम I T America. America का इंस्टीट्यूट जिसका नाम है मैसाचुसेट इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये पूरी दुनिया का सबसे अच्छा संस्थान बना है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है Q S world university ranking 2021, जिसमें कि मैसाचुसेट इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी को पहला स्थान मिला है पूरी दुनिया में। अब इसमें हम लोग देखें टॉप थ्री की लिस्ट, तो पहले स्थान पर है एम आई टी, दूसरे स्थान पर है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और तीसरे स्थान पर आता है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। दोस्तों इसी प्रकार से आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप लोग मेरा जनवरी से लेकर अक्टूबर तक का पूरा Current Affairs डाउनलोड करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो अभी आज के लिए 50% डिस्काउंट है, ओनली फॉर टुडे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जिसमें लिखा होगा 50% डिस्काउंट जनवरी से अक्टूबर तक। उस लिंक पर जाकर पेमेंट करें, शाम तक आपको PDF भेज दिया जाएगा। ये ऑफर सिर्फ एक दिन के लिए है। इसके बाद में अगला प्रश्न बनेगा कि नवंबर 2020 में जारी फीफा इंटरनेशनल रैंकिंग में भारत की कौन सी रैंक आई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि फीफा ये जो रैंकिंग है इसमें भारत की रैंक आई है 104। इसको आप लोग अच्छे से ध्यान रखना कि नवंबर 2020 में फीफा इंटरनेशनल रैंकिंग में भारत की रैंक है 104। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो लिखा है फीफा वर्ल्ड रैंकिंग और इसमें भारत की रैंक आई है 104, 104। ये आप देख सकते हो 104 जो है ये भारत की रैंक है और ये आप यहाँ पर इसका फोटो भी देख सकते हैं।
इसके बाद में नवंबर 2020 में ही जारी फीफा इंटरनेशनल रैंकिंग में सबसे पहले स्थान पर कौन सा है? भारत की रैंक हम लोग देख चुके हैं, यहाँ पर होना चाहिए कि पहले स्थान पर कौन सा देश आया है। तो पहले स्थान पर इसमें एक टीम है जिसका नाम है बेल्जियम। बेल्जियम की रैंक इसमें टॉप है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं कि इस रैंकिंग में बेल्जियम पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर आता है फ्रांस और तीसरे स्थान पर आता है ब्राज़ील। पहले स्थान पर बेल्जियम, दूसरे पर फ्रांस और तीसरे पर आता है ब्राज़ील। इसको आप लोग याद रखेंगे। इसके बाद में अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि पूर्वोत्तर भारत में गायों के लिए पहला अस्पताल कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो दोस्तों इसको असम राज्य में स्थापित किया गया है। असम राज्य में एक जगह है डिब्रूगढ़, वहीं पर गायों के लिए पहला अस्पताल जो है वो स्थापित किया गया है। अब इसमें आप देख सकते हैं ये जो गौशाला है, गायों का जो सॉरी गायों का जो अस्पताल है, इसका नाम है सुरभि आरो, आरोग्यशाला। सुरभि आरोग्यशाला इसका नाम है और लिखा है first cow hospital of North East inaugurated in Assam's Dibrugarh. Assam के डिब्रूगढ़ में इसको स्थापित किया गया है। इस गौशाला का नाम रखा गया है सुरभि आरोग्यशाला और इसको डिब्रूगढ़ में स्थापित किया गया है। इसके बाद में क्वेश्चन बनेगा कि कैम्ब्रिज डिक्शनरी के द्वारा किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर की 2020 के रूप में चुना गया है। तो हर साल ये जो कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड डिक्शनरीज होती हैं, ये एक पर्टिकुलर एक वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर यूज घोषित करते हैं। तो इस बार का जो वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया है वो है क्वारंटाइन। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि क्वारंटाइन को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के रूप में घोषित किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है the Cambridge dictionary word of the year 2020 is quarantine. तो वर्ड क्वारंटाइन को कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी की गई इस डिक्शनरी में क्वारंटाइन को ही वर्ड ऑफ द ईयर के रूप में चुना गया है। इसके बाद में अगला प्रश्न बनेगा, क्वेश्चन बनेगा, the Bowring and Lady Curzon Medical College and Research Institute का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? तो हाल ही में इसका नाम चेंज करके अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर कर दिया गया है। ये बेंगलुरु में स्थित एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है the the Bowring and Lady Curzon Medical College and Research Institute का नाम चेंज करके अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर कर दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं Bowring and Lady Curzon Medical College and Research Institute जो कि बेंगलुरु, कर्नाटका के बेंगलुरु में स्थित है, इसका नाम जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर चेंज कर दिया गया है। ये आपको पता होना चाहिए, फोटो देखकर आप इसको समझ सकते हैं।
इसके बाद में कोयले से बिजली उत्पादन के मामले में पहला अरब देश कौन सा बना है? तो आंसर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। संयुक्त अरब अमीरात जो है ये कोयले से बिजली बनाने वाला पहला अरब देश बना है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है Dubai gets Arab Gulf's first and perhaps the last coal power plant. ठीक है, तो इसको यूएई में स्थापित किया गया है। इस कोल प्लांट का आप फोटो भी यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें लिखा है कि इस कोल प्लांट को दुबई में तीन थ्री पॉइंट फोर मिलियन डॉलर की लागत से इसका नाम रखा गया है हसन कोयला संयंत्र शुरू किया गया है। इसकी जो क्षमता है वो होगी 600 मेगावाट। उसके बाद में प्रश्न बनेगा कि नवंबर 2020 में कौन सा शहर दुनिया का सबसे ज़्यादा कनेक्टेड शहर, मोस्ट कनेक्टेड सिटी बना है। कनेक्टेड का मतलब होता है जहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का साधन सबसे ज़्यादा हो, सबसे ज़्यादा कनेक्टिविटी हो, एयर कनेक्टिविटी की बात यहाँ पर हो रही है। तो आंसर हो जाएगा चाइना का शंघाई। पूरी दुनिया को कोरोना वायरस से ग्रस्त करने के बाद में हर एक देश में अर्थव्यवस्था को डुबा डुबाने के बाद में अपने देश में अच्छा प्रदर्शन करने वाला शंघाई जो है, चीन का शंघाई शहर, वो कनेक्टिविटी के मामले में पहले स्थान पर रहा है। तो इसको मोस्ट कनेक्टेड सिटी का के रूप में पहले स्थान पर रखा गया है। इसमें आप देख सकते हो कि 2020 की अगर आप रैंक देखें तो शंघाई पहले स्थान पर है, चाइना की ही बीजिंग दूसरे स्थान पर है, ग्वांगझोउ ये तीसरे स्थान पर आता है, जबकि पिछले साल 2019 में लंदन पहले स्थान पर आता था। इस रिपोर्ट को the IATA, the International Air Transport Association के द्वारा इस रिपोर्ट को तैयार किया गया है। IATA के द्वारा इस रिपोर्ट को तैयार किया गया है। उसके बाद में अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर बनेगा कि भारतीय सेना के नए engineer in chief, engineer in chief के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा लेफ्टिनेंट, आंसर हो जाएगा लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह। हाल ही में लेफ्टिनेंट जनरल हर, हरपाल सिंह को भारतीय सेना के नए इंजीनियर इन चीफ के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम लोग वर्तमान की बात करी जाए तो वर्तमान में ये सीमा सड़क संगठन बीआरओ के महानिदेशक हैं, लेकिन अब चूँकि इनको एक नई पोजीशन मिल गई है, इस वजह से बीआरओ के जो महानिदेशक हैं वो बना दिया गया है मेजर जनरल राजीव चौधरी को। तो मेजर जनरल राजीव चौधरी को बीआरओ का महानिदेशक बना दिया गया है हाल ही में इनके स्थान पर।
दोस्तों, अगला प्रश्न बना है कि भारत में रूस की स्पुतनिक फाइव कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की खुराक का निर्माण करने का अधिकार किस कंपनी को दिया गया है? तो एक कंपनी है जिसका नाम है हेटेरो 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 नाम की कंपनी को भारत में रूस की स्पुतनिक फाइव कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के निर्माण को मंजूरी प्रदान कर दी है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं हेटेरो ने एक डील को साइन किया है with Russia to made COVID nineteen vaccine Sputnik five in India. और जैसे ही भारत में इसका प्रोडक्शन शुरू होगा, धीरे-धीरे सभी को ये वैक्सीन जो है ये अवेलेबल होना शुरू हो जाएगी। इसके बाद में है नवंबर 2020 में किसने पूरी तरह से digital online human resource management system H R M S का शुभारंभ किया है? तो नवंबर 2020 की अगर बात करें तो अपने पूरे सिस्टम को चलाने के लिए जो H R M S technique है इसका इस्तेमाल करने वाली संस्था बनी है भारतीय रेलवे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसने कि बेहतर तरीके से रेलवे को ऑनलाइन डिजिटल क्षेत्र में मैनेज करने के लिए एच आर एम एस नाम से एक नए सिस्टम की शुरुआत करी है, जिसमें कि बहुत सारा डिजिटलिफिकेशन कर दिया गया है। तो इसमें आप देख सकते हैं एक जो रेलवे के चेयरमैन हैं, रेलवे के जो सीईओ हैं, उनकी उपस्थिति में एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करी गई थी, जिसमें कि आप इस मीटिंग को देख सकते हैं। इस वर्चुअल मीटिंग में ही Indian railway launch digitalised online human resource management system H R M S. तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। रेलवे के अध्यक्ष और जो सीईओ हैं वो है विनोद कुमार यादव, जिसका नाम आप लोग याद रखेंगे। नवंबर 2020 में ये वाला क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। इसके बाद में चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ठीक है दोस्तों, मैंने चूंकि आपको बताया था कि हाल ही में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग घोषित कर दी गई है, लेकिन स्पेशली पिछले कई वर्षों में देखा गया है कि इसी का जो एशिया वर्जन होता है, अगर हम पूरे वर्ल्ड की ना बात करी जाए, सिर्फ एशिया की बात करी जाए, तो उसकी जो रैंकिंग होती है उस लिस्ट में कितने भारतीय संस्थानों को स्थान दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा कि इस लिस्ट में एक सौ सात, one zero seven, one zero seven भारतीय संस्थानों को स्थान दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें कुल एशिया के 650 इंस्टीट्यूट में भारत के 107 संस्थानों को स्थान दिया गया है। और इस लिस्ट में टॉप 100 की अगर बात करी जाए तो भारत के सेवन इंस्टीट्यूट को इसमें स्थान मिली है। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हम वर्ल्ड लेवल पर बात नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ एशिया की बात कर रहे हैं।
इसी के बाद में Q S Asia university ranking 2021 की लिस्ट में टॉप 100 में भारत के कुल कितने संस्थानों को स्थान दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा टॉप 100 की बात करें तो भारत के कुल सेवन इंस्टीट्यूट, सात संस्थानों को स्थान दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस यूनिवर्सिटी को लगातार तीसरे साल Q S Asia university ranking 2021 Asia की सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी का स्थान प्राप्त हुआ है? तो एशिया की सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी बनी है सिंगापुर यूनिवर्सिटी। अगर हम लोग पूरे वर्ल्ड लेवल पर बात करें जाएँ तो पूरे दुनिया में सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी बनी है अमेरिका की एम आई टी यानी कि मैसाचुसेट इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट बनी है। अगर सिर्फ एशिया की बात करी जाए तो सिंगापुर यूनिवर्सिटी को इसमें पहला स्थान प्राप्त हुआ है। इसके बाद में आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर को पहला स्थान जो कि सिंगापुर में स्थित है। सिंगुआ यूनिवर्सिटी चाइना की है, उसको दूसरा स्थान दिया गया है। नान यांग टेक्नोलॉजीज यूनिवर्सिटी तीसरा स्थान है, ये सिंगापुर में स्थित है, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसी रैंकिंग में यानी कि क्यू एस यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 की लिस्ट में भारत की किस यूनिवर्सिटी ने सबसे अच्छा स्थान प्राप्त किया है? तो अगर सिर्फ हम लोग भारत को कंपेयर करें तो इस भारतीय लिस्ट में आईआईटी बॉम्बे को सबसे अच्छा स्थान प्राप्त हुआ है, लेकिन पूरे दुनिया की वर्ल्ड रैंकिंग देखें तो आईआईटी बॉम्बे को एक सौ बहत्तरवीं रैंक प्राप्त हुई है, लेकिन अगर सिर्फ भारत में तो इसमें आईआईटी बॉम्बे को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। अगर हम लोग एशिया की बात करी जाए तो एशिया लेवल पर आईआईटी बॉम्बे को सैंतालीसवां स्थान मिला है, आईआईटी दिल्ली को पचासवां और आईआईटी मद्रास को एशिया लेवल पर छप्पनवां स्थान मिला है, जबकि अगर इसके वर्ल्ड लेवल की बात करी जाए तो इसको एक सौ बहत्तरवां स्थान प्राप्त हुआ है। इसी के साथ में दोस्तों एक और इंडेक्स हाल ही में जारी किया गया है, जिसमें क्या है, ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 जीटीआई के अनुसार वर्ष 2019 में आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित देशों में दुनिया में भारत कौन से स्थान पर आया है? तो आतंकवाद से प्रभावित जो देश हैं दुनिया के, उसमें भारत जो है आठवें स्थान पर आया है, जबकि इसी लिस्ट में पाकिस्तान सातवें पोजीशन पर आया है। तो आतंकवाद से परेशान देशों में भारत जो है ये आठवें स्थान पर आता है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा।
ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 के अनुसार वर्ष 2019 में आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित देश कौन सा है? तो चूंकि इसमें भारत आठवें स्थान पर आता है और अगर हम देखें पहले स्थान पर कौन सा देश है तो अफगानिस्तान पूरी दुनिया में आतंकवाद से सबसे प्रभावित देशों में पहले स्थान पर आया है। तो ऑप्शन नंबर ए बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 के अनुसार वर्ष 2019 में आतंकवाद का सबसे अधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा रहा है? तो साउथ एशिया पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा परेशान रहा है टेररिज्म से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। इस वीडियो को अगर आप पसंद करते हैं तो उसको लाइक और शेयर भी करें। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि नवंबर 2020 में हिम सुरक्षा अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है? अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.